मुमकिन है कि मंदिर और मस्जिद दोनों साथ बन जाए, एक तरफ झुक जाए सिर उसके आगे, दूसरी ओर इबादत को हाथ उठ जाए। लगभग डेढ़ सौ साल पुराना ये Rammandir विवाद अब अपने अंतिम चरण पर है। लगातार चालीस दिनों की सुनवाई के बाद संविधान पीठ, Supreme Court की संविधान पीठ ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। मंदिर बनेगा, मस्जिद बनेगा, क्या होगा ये सब हम जानेंगे। शायद सत्रह नवंबर के पहले फैसला भी आ जाए, क्योंकि ऐसा माना जा रहा है कि सत्रह नवंबर को रंजन गोगोई रिटायर हो रहे हैं, तो उसके पहले ये फैसला आ जाएगा। इस पूरे मामले में जो जिन्होंने अपनी पैनी नज़र रखी है, हमारे साथ हैं लीगल रिपोर्टर विप्लव अवस्थी सर, जिन्होंने चालीस दिनों तक इस पूरे मामले पर अपनी नज़र रखी, पूरे मामले की हियरिंग सुनी और उनका खास जो विचार है इस पर देखते हैं कि क्या है और क्या-क्या फैसले आ सकते हैं। सबसे पहले स्वागत है सर the Sunday post पर आपका। आ, सर क्या लग रहा है आपको, किन फैसले तो सुरक्षित रख लिए गए हैं, लेकिन किन किन विचारों पर फैसले आ सकते हैं?
देखिए, महत्वपूर्ण बात यह है कि दो हज़ार दस में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक हिस्टोरिकल फैसला दिया। एक जमीन का टुकड़ा जिसके लिए हिंदू मुसलमान लड़ रहे थे, उसमें तीन पक्षकार थे, निर्मोही अखाड़ा, रामलला विराजमान और सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड। दो हज़ार दस में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने दो दशमलव सात सात एकड़, हालांकि जो आ, तमाम जो इस इतिहासकार हैं, चौदह सौ यार्ड को उन्होंने तीन भागों में डिवाइड कर दिया था। इस मामले में जो तीनों प्रमुख पक्षकार थे वो तो Supreme Court पहुंचे ही, साथ ही चौदह अपील अलग अलग मामलों को लेकर पहुंची। देखिए, प्रमुख बात हिंदू पक्ष की ओर से साफ तौर पर यह कही गई कि डायटी रामलला, भगवान रामलला का वो जन्म स्थान है।
जी
ये कैसे उन्होंने प्रमाणित किया? उन्होंने कहा कि पुराण हमारे जो सबसे ऑथेंटिक हैं, इस धर्म को, सनातन धर्म को बताने वाले पुराण हैं, उन्होंने कहा है कि अगर कोई हिंदू जन्म लेता है और जन्म लेने के साथ ही अगर भगवान Ram के उस स्थान में जहां उनका जन्म हुआ है, यानी कि सरयू नदी के किनारे Ayodhya में, अगर वो नहीं जाता है तो उसका जीवन सफल नहीं होता है। ये बात हिंदुओं की तरफ से धार्मिक आधार पर कही गई।
जी बिल्कुल जी
इसके साथ ही हिंदुओं की तरफ से जो तमाम वकील पेश हुए थे, फॉर्मर अटॉर्नी जनरल के पराशरन पेश हुए, सुशील जैन पेश हुए, तमाम एडवोकेट्स पेश हुए, उनकी तरफ से यह भी कहा गया कि तमाम जो इतिहासकार हैं उन्होंने लिखा है बाकायदा, जब Ayodhya वो आए तो लिखा उन्होंने कि उस जन्मस्थली को लेकर क्या क्या तमाम बातें थी जो Ayodhya के इर्द गिर्द थी, जो लोग आते थे, सैलानी आते थे या धार्मिक आधार पर लोग आते थे, वो कैसे वहां पूजा पाठ करते थे, ये भी बातें कही गई। इसके साथ ही मंदिर ए एस आई जो प्रमाणित रूप से, क्योंकि Supreme Court तो हर पहलू पे सुन रहा था, तो ए एस आई यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो रिपोर्ट है जिसमें ये दावा किया गया था, क्योंकि लगातार ये दावा था कि मंदिर को गिराकर उस पर मस्जिद बनाई गई थी, बाबर के समय बनाई गई थी, उनके सेनापति मीर बाकी ने वो बनाई थी, ऐसा कहा, ये कहा गया।
मस्जिद बनाई जी बिल्कुल, पंद्रह सौ छब्बीस सत्ताईस के आसपास।
तो एस आई ने जब रिपोर्ट दी तो एस आई की रिपोर्ट पर तमाम बातें हुई। उसमें कहा गया कि जो हिंदुओं की तरफ से कहा गया कि जो शिलालेख निकले उसमें तमाम ऐसे जैसे मोर पंखी था या हाँ निश्चित रूप से उन आकृतियों था, और तमाम ऐसे जो हिंदुओं के मंदिरों में तमाम चीज़ें होती हैं जैसे खंबे खड़े किए जाते थे, उनमें जो आर्ट की जाती थी उनको भी बताया गया।
हिंदू मंत्रियों मंदिर के आकृतियां जो उभारी जाती हैं।
तो ये तमाम हिंदुओं का पक्ष रहा। मुस्लिम पक्ष लगातार इस बात को कहता रहा है कि आपके पास इसको लेकर कोई कॉन्क्रीट प्रमाण नहीं है।
हाँ, उनका साफ तौर पर कहना यह है कि भले ही पुरातत्व विभाग ने ये कहा है कि मस्जिद के पहले वहां पर मंदिर थी, लेकिन क्या Ram जी का जो जन्म स्थान है वो वहीं पर है, ये तो प्रमाणित नहीं हुआ है ना सर।
जी
और आस्था के आधार पर Supreme Court फैसला नहीं सुना सकती है।
देखिए, Supreme Court लगातार इस बात को कह रहा था और मुस्लिम पक्ष ये कह रहे थे कि ये एक धार्मिक मुद्दा नहीं है, ये एक टाइटल शूट है, या तो ये जमीन मेरी है या आपकी है, तो या तो मैं प्रमाण दूंगा या आप प्रमाण देंगे।
जी बिल्कुल,
तो लगातार मुस्लिम पक्ष ये कह रहा था कि धार्मिक आधारों को ये जो ले रहे हैं वो सही नहीं है, क्योंकि अठारह सौ पिचासी से अगर टाइटल शूट की लड़ाई है तो मुस्लिम पक्षकारों की तरफ से साफ तौर पर यह कहा गया कि फिर तो हमारा दो सेंचुरी के से ज्यादा है, क्योंकि हमारी हिस्ट्री बताती है कि बाबर यहां पर आया, उसका सेनापति आया और उसने मस्जिद निर्माण किया था। हालांकि हिंदू पक्ष ये लगातार कहता रहा है, क्योंकि आप जानते हैं कि अठारह सौ पिचासी के बाद से एक नया मंदिर मस्जिद को लेकर विवाद शुरू हुआ। सबसे पहले रामलला जो चबूतरा था, Ram चबूतरा था, उसमें एंट्री गेट बनाने को लेकर हुआ। इसके बाद नवासी में उसमें जिस तरह कुछ लोग एंट्री करी, उन्होंने वहां पर एक मूर्ति रख दी, वहां से शुरू होता हुआ ये विवाद दो हज़ार दस तक इलाहाबाद हाईकोर्ट में आया। फिलहाल जो महत्वपूर्ण बात है कि चालीस दिन की सुनवाई पूरी हो गई है, Supreme Court को फैसला देना है और Supreme Court को फैसला ये नहीं देना है कि वहां मंदिर बनेगा मस्जिद बनेगा। Supreme Court ये फैसला देगा कि क्या जो दो हज़ार दस का आदेश है जिसमें दो दशमलव सात सात एकड़ जो विवादित जमीन है उसको तीन भागों में बांटा गया, वो सही है या गलत है।
यह गलत है
वो जमीन किसी एक की है, दो की है, तीन की है या किसी की नहीं है। और मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, उन्नीस सौ बानवे में छह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में मस्जिद गिराई गई थी। उन्नीस सौ बानवे में जब मस्जिद गिराई गई तो लॉ एंड ऑर्डर, दंगे तमाम हुए। केंद्र सरकार ने इसी लैंड का एक्विजिशन किया था। एक्विजिशन को, अधिग्रहण को, भूमि अधिग्रहण किया, उसको चैलेंज किया गया Supreme Court में। Supreme Court ने इसमें बड़ी सुनवाई करी और Supreme Court ने लैंड एक्विजिशन को करेक्ट बताया था, सही बताया था। यानी कि एक तरह से आप देखें कानूनी रूप से जो विवादित स्थल है वो वो केंद्र सरकार में निहित है।
केंद्र सरकार निहित है। जी
अब महत्वपूर्ण बात यह है जो आपने शुरुआत करी कि आखिर किसके पक्ष में ये फैसला जाएगा। देखिए, ये कहना तो बिल्कुल ही गलत होगा कि किसके पक्ष में जाएगा, क्योंकि संविधान पीठ ने सुनवाई करी है, फैसला उन्हीं को पता है, उन्हीं को करना है।
बिल्कुल
लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि जो सुनवाई के दौरान तमाम जो कानून के जानकार हैं, जो लीगल के एमिनेंट लोग हैं, उन्होंने क्या कहा, हम उन बातों को कर सकते हैं। हम Supreme Court के फैसले को कहीं कोई प्रभावित नहीं करें, ना हम ये बताने जा रहे हैं कि उसमें जजमेंट क्या होगा। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि क्या Supreme Court को आ, के फैसले के बारे में बताया जा सकता है? नहीं। कानून के तमाम जो जानकार हैं वो साफ तौर पर कहते हैं कि Supreme Court एक ऐसा फैसला लेने जा रहा है जो कहीं ना कहीं जो समुदायों के बीच एक टेंशन का माहौल है।
जी,
देखा आपने कि Ayodhya में अभी एक सौ चवालीस लागू हो गई है क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर की समस्या हो सकती है।
धारा एक सौ चौवालीस लागू हो गई है। जी
इसलिए मुझे लगता है कि कोई ना कोई ऐसा व्यू Supreme Court लेने जा रहा है जिससे दोनों ही पक्षों में एक तरह की आ, किसी तरह की कोई टेंशन ना हो। हालांकि ये बात बिल्कुल साफ है कि ये एक जमीन विवाद है, यानी कि टाइटल शूट है।
बिल्कुल।
अगर वो इसके पक्ष में जाएगा या इसके पक्ष में जाएगा, कहीं ना कहीं कम्युनल माहौल बिगड़ सकता है।
बिल्कुल
हालांकि जो लोकल पॉलिटिशियन, जैसा कि कई लोगों का Ayodhya से भी बयान आया, उन्होंने कहा ऐसी कोई चीज दिखती नहीं है वहां, तो मुझे लगता है कि Supreme Court कोई ना कोई बीच का रास्ता निकालेगा।
बिल्कुल, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है sir, high court, Allahabad high court का जब फैसला दो हज़ार दस में आया और एक तरह से उन्होंने सेफ जोन पर अपना फैसला सुनाया, तो इस बार भी लग रहा है कि सेफ जोन होगा या मामला आर या पार का हो सकता है।
देखिए, Supreme Court है, Supreme Court के पास असीमित पावर है, वो उस फैसले को बिल्कुल रद्द कर सकता है।
बिल्कुल
इलाहाबाद हाईकोर्ट के उस फैसले को बिल्कुल बराबर बरकरार रख सकता है। Supreme Court उस टाइटल सूट को बिल्कुल क्लियर कर सकता है जो आज डेढ़ सौ साल से चला जा रहा है, और कह सकते हैं अठारह सौ पिचासी से जो शुरू हुआ कि आखिर ये ये मस्जिद किसकी है। हिंदू कहते हैं इसमें Rammandir था, मुस्लिम कहते हैं ये मीर बाकी ने बनाया।
बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात यह है सर, कहते हैं कि मीर बाकी ने बनाया, लेकिन जो चालीसवें दिन जो हियरिंग हुई है, कल जो आखिरी हियरिंग हुई है, उसमें ये बात साफ तरह से क्या कहा जा रहा है हिंदू पक्ष के वकील के द्वारा कि बाबरनामा में इसका कहीं भी जिक्र नहीं है।
तो जी
मुस्लिम पक्ष का ये रिप्लाई आता है कि वो दो पन्ने में जिक्र था, लेकिन वो दो पन्ने गायब हैं।
देखिए, दोनों बातें हैं, अपने अपने तर्क हैं। जो हिंदू पक्ष अपने तर्क दे रहा है, मुस्लिम पर अपने तर्क दे रहा है।
जी
लेकिन मैं एक बात यहां बिल्कुल साफ करना चाहूंगा, वो दर्शक जो आपको सुन रहे हैं संडे पोस्ट के, वो साफ एक तरह से सुन लें कि Supreme Court इस मामले में हल्का फैसला नहीं लिखने जा रहा है, इतना बड़ा फैसला लिखेगा जिससे साफ तौर पर हर एस्पेक्ट इस केस के, यानी कि क्या जो हिस्ट्री में लिखा गया है, जो तमाम ऐसे अनसॉल्व्ड क्वेश्चन हैं जो हमारे बीच पूछे जाते हैं, लाखों के बीच आपस में बात होती है कि क्या वहां पर मंदिर था नहीं था, मीर बाकी ने कब गिराया, तमाम ऐसे प्रश्न हैं जिनके सवाल मिलना बाकी है।
जी बिल्कुल
वो मुझे लगता है Supreme Court ये सवाल देने जा रहा है।
बिल्कुल। आ, सर का कहने का मतलब ये है कि इस बार को जो फैसला आने वाला है वो निश्चित तौर पर एक ऐसा फैसला आने वाला है जो अपने आप में एक गंभीर मुद्दे को सॉल्व करेगा और एक सेफ जोन तो चलेगा ही चलेगा ताकि ताकि सौहार्द जो है वो देश का वो बिगड़े ना, और तर्कपूर्ण बिल्कुल होगा वो फैसला। और मेरा साफ तौर पर ये कहना है कि Ayodhya में भले ही एक सौ चौवालीस लागू हो गया है, लेकिन कई Ayodhya वासियों से जब मैंने बात की तो वहाँ पर माहौल जो है वो बिल्कुल शांतिपूर्ण है। अब देखना ये होगा कि इस ऐतिहासिक सामाजिक मुद्दे का अंत हो रहा है या एक नए मुद्दे का आरंभ हो रहा है। नमस्कार।